Welcome back दोस्तों, मैं हूं Shahzeb Ashraf. I hope you all are doing well. आज की वीडियो में करने जा रहे हैं काफी ज्यादा एक्साइटिंग कंपैरिजन। एक तरफ है OnePlus का latest mid range flagship OnePlus 12R, दूसरी तरफ है iPhone 13। दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेल के टाइम पे सिमिलर प्राइस पॉइंट पे देखने को मिलते हैं। OnePlus 12R आता है 40,000 रुपीस के प्राइस पॉइंट पे, बेस वेरिएंट की अगर हम बात करें। वहीं iPhone 13 भी आपको सेल के टाइम पे मिल जाता है 40-45,000 रुपीस के बीच में। तो अगर आपका बजट हो 40-45,000 रुपीस के अराउंड, तो आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए, आज की वीडियो में करेंगे डिटेल कंपैरिजन। हम बढ़ते हैं कंपैरिजन की तरफ। आप जाइए नीचे सब्सक्राइब बटन दबाइए ताकि हम आपके लिए इसी तरह से क्वालिटी टेक वीडियोस बनाते रहें। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डिजाइन एंड लुक्स की। OnePlus 12R को जब आप देखते हैं तो ये काफी बड़ा फोन नजर आता है। बैक में इस बार OnePlus 12R में जो कूल ब्लू कलर ऑप्शन आपको मिल रहा है उसमें काफी ज्यादा आपको रिफ्लेक्शंस देखने को मिलेंगी, क्योंकि ये ग्लास बैक के साथ आता है। यहाँ पे आपको एल्यूमिनियम का फ्रेम भी मिल जाता है इस फोन के अंदर। इसे OnePlus ने लिक्विड मेटल का नाम भी दिया है। ये कलर मुझे काफी अच्छा लगा OnePlus 12R में। कैमरा मॉड्यूल पे आप नजर डालते हैं तो काफी बड़े बड़े कैमराज आपको नजर आ जाते हैं। सेंटर में OnePlus का लोगो है। वेट की बात करेंगे तो 207 ग्राम्स के आसपास इसका वेट है। हाथ में पकड़ने के बाद इन हैंड फील इस फोन की काफी प्रीमियम लगती है। वहीं अगर आप देखते हैं iPhone 13 की तरफ तो यहाँ पे भी आपको बैक में ग्लास मिलता है। फिंगरप्रिंट मैग्नेट ये भी रहने वाला है। छोटा सा सेंटर में एप्पल का लोगो है। कलर ऑप्शंस यहाँ पे आपको बहुत सारे मिलते हैं। हमारे पास जो है ये है green colour. Design and looks में सारे आईफोन्स लगभग सिमिलर ही दिखाई देते हैं, जस्ट साइज का डिफरेंस आता है आप कौन से आईफोन के साथ जा रहे हैं। एल्यूमिनियम का फ्रेम यहाँ पे भी मिल जाता है आपको और सेरेमिक शील्ड ग्लास की प्रोटेक्शन आती है। अब ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट फोन है, 6.1 इंच के डिस्प्ले साइज के साथ आता है, तो हाथ में बहुत ही छोटा सा दिखाई देता है। वेट यहाँ पर है 174 ग्राम्स का एंड छोटा होने की वजह से ज्यादा लाइट वेट है। तो अगर आपको कॉम्पैक्ट फोन्स पसंद है तो iPhone 13 आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन रह सकता है। डिजाइन एंड लुक्स में मुझे दोनों ही फोन्स काफी प्रीमियम लगे। डिस्प्ले के ऊपर आते हैं, OnePlus 12R में दिया गया है 6.78 इंच का LTPO Pro XDR AMOLED panel. 120 hertz का रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पर मिल जाता है। Dolby Vision HDR 10 plus सारे कंटेंट आप इसमें देख सकते हैं। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की आपको प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। बेजल्स काफी कम है OnePlus 12R के अंदर, तो देखने में काफी अच्छा लगता है इसका डिस्प्ले एंड ये स्लाइटली कर्व भी है, तो हाथ में पकड़ने में प्रीमियम भी लगता है। कलर्स वगैरह डिस्प्ले के काफी अच्छे निकल के आ जाते हैं, बहुत अच्छे वाइब्रेंट कलर्स आपको देखने को मिलते हैं। ब्लैक्स भी बढ़िया तरीके से शो करता है। ब्राइटनेस लेवल्स की बात करें तो 4500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, 1600 निट्स की टिपिकल है। कंपैरिजन में आपको बताएंगे कि कौन ज्यादा ब्राइट है। iPhone 13 के ऊपर आए तो 6.1 इंच का सुपर रेटिना XDR display मिल जाता है, जो कि आता है 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। डिस्प्ले में ऊपर की तरफ आपको मिलती है एप्पल की आइकॉनिक नॉच। बेजल्स iPhone 13 के थोड़े से ज्यादा मोटे हैं as compare to OnePlus 12R and ये एकदम फ्लैट डिस्प्ले है। डॉल्बी विजन HDR 10 plus सारे कंटेंट आप यहाँ पर भी देख पाएंगे। ब्राइटनेस लेवल पे आए तो 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है iPhone 13 में। आउटडोर कंडीशंस में जब हमने दोनों फोन्स को आपस में कंपेयर करके देखा तो इस बार मुझे OnePlus 12R iPhone 13 से भी थोड़ा सा पीछे लगा। iPhone 13 ने 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ काफी तगड़ी टक्कर दी है OnePlus 12R को, क्योंकि OnePlus ने ऐसा बताया कि 4500 निट्स की पीक आउटडोर ब्राइटनेस जाएगी। डायरेक्ट सनलाइट में जब आप यूज करेंगे तो ये उतना ज्यादा ब्राइट नहीं लगता है। वहीं iPhone 13 1200 निट्स के हिसाब से बहुत ब्राइट है।
बाकी डिस्प्ले दोनों ही विजिबल रहते हैं, आउटडोर में यूज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब डिस्प्ले में जो रिफ्रेश रेट है वो बड़ा मैटर करता है। iphone 13 में 60 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट आता है, तो फास्ट एंड फ्लुएंट एक्सपीरियंस आपको OnePlus 12R में मिलता है। ऐप्स की ओपनिंग क्लोजिंग स्पीड की बात करें, स्विचिंग की बात करें तो उसमें 12R काफी स्मूथ लगता है। iPhone 13 भाई साहब बहुत ही लैगी फील कराते हैं। आइए अब कंपेयर कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस को। OnePlus 12R की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 का चिपसेट, 12 GB RAM, 128 GB internal storage के बेस वेरिएंट के साथ ये आपको 40,000 रुपीज में मिल जाता है। वहीं iPhone 13 की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलती है एप्पल की A15 bionic chip, 4 core GPU के साथ ये चिपसेट आता है। 4 जीबी की रैम एप्पल अपने iPhone 13 में देता है। स्टोरेज यहाँ पे बहुत सारी आपको मिल जाती है, 128 जीबी के बेस वेरिएंट से ये भी स्टार्ट हो जाता है। जब कोई सेल वगैरह आती है दोस्तों तो ये 45,000 रुपीज के आसपास पहुंच जाता है। AnTuTu के स्कोर्स को हमने कंपेयर करके देखा, स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 जो चिपसेट है दोस्तों वो 13 लैक्स के आसपास AnTuTu के स्कोर्स निकाल के देता है। वहीं एप्पल A15 bionic chip जो है ये 12 लैक्स के आसपास AnTuTu के स्कोर्स देती है। तो दोनों में कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। स्टोरेज टाइप जो है उसका डिफरेंस आता है। iPhone 13 में स्टोरेज टाइप रहता है NVMe, 12R के बेस वेरिएंट में OnePlus ने दिया है UFS 3.1 का स्टोरेज, जो कि 2 टाइम फास्टर हो जाता है 3.1 के कंपैरिजन में। स्टोरेज टेस्ट के रिजल्ट्स भी आप देख सकते हैं साइड बाय साइड, कौन कितना पानी में है। 12R यहाँ पे बहुत आगे दिखाई दे रहा है। गेमिंग टेस्ट के ऊपर आते हैं तो आपको iPhone 13 में सबसे पहली चीज तो ये है कि 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो आप गेमिंग भी BGMI के ऊपर अगर करेंगे तो 60 FPS तक ही पहुंचती है। अल्ट्रा HD पे गेमिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा FPS के ऑप्शन भी मिलते हैं। गेमिंग का एक्सपीरियंस बुरा नहीं है, अगर 60 FPS की गेमिंग करनी है तो iPhone 13 काफी एक स्टेबल आईफोन है। एक डेढ़ घंटे का अगर आप गेम प्ले कर लेते हैं BGMI के ऊपर तो यहाँ पे हीटिंग के कोई इशूज नहीं आते हैं। वहीं बात की जाए OnePlus 12R की तो यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। उस हिसाब से आप 90 FPS की गेमिंग कर सकते हैं BGMI के अंदर। अल्ट्रा HD का जो ऑप्शन रहता है ग्राफिक्स का, वहां पे आपको अल्ट्रा FPS यहाँ पर भी मिलते हैं। OnePlus का हाई परफॉर्मेंस मोड है, उसको आप ऑन कर सकते हैं अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस लेने के लिए। आधे घंटा 40 मिनट तक का गेम प्ले अगर आप करेंगे तो यहाँ पे FPS ये मेंटेन कर लेता है, ड्रॉप नहीं होते हैं। हीटिंग के इशूज यहाँ पे भी नहीं आए जितना हमने टेस्ट करा है। स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 जो चिपसेट है काफी ज्यादा ऑप्टिमाइज किया गया है। डिस्प्ले साइज भी दोस्तों मैटर करता है। iPhone 13 6.1 इंच का है तो छोटा लगता है गेमिंग में। वहीं 12R जो है वो 6.7 या 8 इंच के आसपास का डिस्प्ले पैनल देता है आपको, तो गेमिंग में काफी बड़े बड़े यहाँ पे आपको प्लेयर्स वगैरह दिखते हैं। एंड होल्ड करने में मुझे ये ज्यादा अच्छा लगता है गेमिंग में। बाकी आपकी अपनी चॉइस है, आप किसी के भी साथ जा सकते हैं गेमिंग में। परफॉर्मेंस में वीडियो एडिटिंग का पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आजकल आईफोन्स में वीडियोस बहुत बनाई जा रही हैं और जो फ्लैगशिप फोन्स आ रहे हैं एंड्रॉइड में, वहां पे भी वीडियो के लिए लोग बहुत परचेज करते हैं। तो अगर आपको व्लॉगिंग करनी है तो एडिटिंग तो करनी पड़ेगी। तो एडिटिंग का टेस्ट करके हमने यहाँ पर देखा है VN editor के अंदर 4K 60 FPS की वीडियो को लगाया गया। वहां पे मैंने ये देखा कि जो टाइमलाइन में स्मूथनेस है वो अभी भी आईफोन में ज्यादा बेटर है स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 चिपसेट के कंपैरिजन में। तो जब आप एडिटिंग कर रहे होंगे, स्प्लिट कर रहे होंगे, कट कर रहे होंगे, अपनी क्लिप्स को जोड़ रहे होंगे, तो वहां पे आपको जो iPhone 13 है यहाँ पे ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। टाइमलाइन काफी फास्ट आपको लगेगी। 12R में जो टाइमलाइन है वो उतनी स्मूथ नहीं रहती है, फ्रेम थोड़ी देर देर में आपको दिखाई देते हैं। लेकिन जब बात आएगी एक्सपोर्टिंग टाइम की तो वहां पे एट जेन टू चिपसेट हरा देता है आईफोन को, ए फिफ्टीन बायोनिक चिप को। एक्सपोर्टिंग टाइम में डबल का डिफरेंस है। अगर किसी क्लिप को रेंडर करने के लिए आईफोन में एक मिनट लग रहा है तो यहाँ पे थर्टी सेकंड्स लगेंगे। तो ये आपकी अपनी चॉइस है कि आपको एक्सपोर्टिंग टाइम जल्दी चाहिए या फिर टाइमलाइन की स्मूथनेस ज्यादा मैटर करती है। मेरे हिसाब से टाइमलाइन की स्मूथनेस ज्यादा जरूरी है, उसको देखते हुए मैं यहाँ पे पिक करूंगा iphone 13 को। बैटरी की बात कर लेते हैं। OnePlus 12R में आपको मिलती है फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी, जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ी है। हंड्रेड what की सुपर वूक चार्जिंग भी सपोर्टेड है। आधे घंटे के आसपास ये हंड्रेड परसेंट चार्ज भी हो जाता है। वायरलेस चार्जिंग 12R में आपको नहीं मिलती है। वहीं iphone 13 की बात करें तो ये कॉम्पैक्ट इन साइज होने की वजह से बैटरी भी कम लेकर के आता है। थर्टी थ्री हंड्रेड एम एच के आसपास यहाँ पे बैटरी मिलती है। फास्ट चार्जिंग एप्पल ने दी नहीं है कभी भी। ट्वेंटी what की चार्जिंग यहाँ पर आपको मिलती है। चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो आधे घंटे में ये फिफ्टी परसेंट के आसपास हो जाता है। लेकिन एक प्लस पॉइंट होता है iphone 13 में कि ये वायरलेस मैगसेफ चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन चार्जर यहाँ पे आपको अलग से खरीदना पड़ता है आईफोन के केस में। 12R में चार्जर बॉक्स के अंदर दिया है ब्रांड ने। बैटरी बैकअप के ऊपर आएंगे तो आपको iphone 13 में कम बैटरी बैकअप मिलेगा OnePlus 12R के comparison में। अप्रोक्सीमेटली टू थाउजेंड एम एच की बैटरी का डिफरेंस है दोनों फोन्स में। तो जाहिर सी बात है कि 12R में स्क्रीन ऑन टाइम काफी ज्यादा मिलता है। iphone 13 में अगर आप गेमिंग वगैरह कर लेंगे तो चार घंटे के आसपास आपको स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा। नॉर्मल यूजेज में एक दिन आराम से निकल जाता है, छह घंटे मैक्सिमम आप कह लीजिए, इससे ज्यादा नहीं मिल पाएगा। वहीं OnePlus 12R में आपको नॉर्मल यूजेज पे टेन आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम आराम से मिल जाएगा। गेमिंग वगैरह भी कर लेंगे तो छह घंटे तो आपको मिल ही जाएंगे। बैटरी के मामले में OnePlus 12R काफी आगे है। कैमरा Comparison के ऊपर आते हैं। OnePlus 12R में आपको मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो आता है सोनी I am x eight ninety sensor के साथ। एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है। जो लास्ट कैमरा है वो है टू मेगापिक्सल का मैक्रो। वहीं बात की जाएगी iphone 13 की तो यहाँ पे आपको मिलता है डुअल कैमरा सेटअप। 12 मेगापिक्सल के दोनों ही कैमराज हैं, एक है मेन कैमरा और एक है अल्ट्रा वाइड। टेलीफोटो लेंस यहाँ पे भी नहीं है और 12R में भी नहीं मिलता है। वीडियो से स्टार्ट करें Comparison को तो OnePlus 12R में आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस की रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है एंड iphone 13 में भी आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियोस बना सकते हैं। साइड बाय साइड वीडियो चल रही है, यहाँ पे आप सीधा देख पा रहे हैं कि जो स्टेबलाइजेशन है iphone 13 में ज्यादा बेटर है। 12R की जो वीडियो है उसमें थोड़ा सा मुझे लैग दिखाई दे रहा है, वीडियो में स्मूथनेस नहीं आ पा रही है। जो नेचुरल वीडियो आनी चाहिए वो iphone 13 की मुझे लग रही है। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको सिनेमैटिक मोड मिल रहा है iphone 13 में वो काफी कमाल का है। अगर आपको ब्लर वाली वीडियोस बनानी है, पोर्ट्रेट वीडियोस बनानी है तो iphone 13 में बना पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे डेडिकेटेड मोड आ जाता है सिनेमैटिक। वहीं 12R के अंदर आपको कोई पोर्ट्रेट वीडियो का ऑप्शन नहीं मिलता है। हालांकि वीडियो के सेक्शन में आप अपर्चर को कम करके ब्लर वाली वीडियोस बना सकते हैं, लेकिन वो आर्टिफिशियल टाइप का ब्लर होता है और वो फेक लगता है। जब आप वीडियो में मूवमेंट करने लग जाते हैं तो वो आर्टिफिशियल टाइप का इफेक्ट दिखाई दे जाता है। तो अगर आपको वीडियोस बनानी है तो iphone 13 आपके लिए ज्यादा बेटर ऑप्शन है। फोटोज के ऊपर आ जाते हैं। अब OnePlus 12R में आपको 50 मेगापिक्सल का सेंसर मिल रहा है, वहीं iphone 13 में 12 मेगापिक्सल का है। तो डिटेल्स और जो शार्पनेस है वो OnePlus 12R में आपको ज्यादा अच्छी दिखाई देती है। पहली नजर में आप देख लीजिए जो फोटोज है उसमें डिटेल्स नेक्स्ट लेवल आ रही है OnePlus 12R में। कलर्स जो है वो ज्यादा नेचुरल लगते हैं iphone 13 में।
OnePlus की थोड़ी सी मुझे कॉन्ट्रास्टी लगती है फोटो, और जो स्पेशली ह्यूमन की स्किन टोन है उसको थोड़ा सा पिंक कर देता है। iphone 13 सबसे बेहतरीन तरीके से जो ह्यूमन की स्किन टोन्स होती हैं उनको दिखाता है। जो एक्सपोजर बैलेंस है वो भी iphone 13 का मुझे काफी कमाल का लगा। और अब जो ब्रांड्स आ रहे हैं वो पोर्ट्रेट शॉट्स को काफी बढ़िया तरीके से दिखाते हैं, इस वजह से OnePlus 12R की फोटोज आपको ज्यादा अच्छी लगेंगी। जो ब्लर का अमाउंट है और जो एज डिटेक्शन है, जो कलर टोन है पोर्ट्रेट के टाइम पे, वो 12R में ज्यादा अच्छा लगता है। बाकी आप लोग बताइए कि आपको फोटोज किसकी अच्छी लग रही है। अल्ट्रा वाइड शॉट्स भी हमने यहाँ पे बहुत सारे लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं side by side iPhone 13 versus 12R। बढ़िया चीज ये लगी कि 12R का जो कैमरा है अल्ट्रा वाइड में कलर शिफ्ट नहीं कर रहा है। मेन कैमरा में जैसे आपको फोटो मिलेंगी वैसे ही अल्ट्रा वाइड में भी मिलेंगी। हालांकि जो डिटेल्स हैं वो कम मिलेंगी 8 मेगापिक्सल के सेंसर की वजह से। अब यहाँ पे iphone 13 आगे निकल जाता है। आईफोन की जो ओवरऑल फोटोज है ना दोस्तों, वो नेचुरल साइड पे आती हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा अच्छी लगती हैं कभी कभार। 12R में थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है, सैचुरेशन लेवल्स भी थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं। तो वो आपकी अपनी प्रेफरेंस है कि अगर आपको फोटोज डायरेक्ट अपलोड करनी है, शेयर करनी है, तो आप OnePlus 12R की फोटोज को कर सकते हैं शेयर। वहीं जो iPhone 13 है वो थोड़ा सा नेचुरल रखता है। फ्रंट कैमरा पे आ जाते हैं। OnePlus 12R में आपको मिलेगा 16 मेगापिक्सल का कैमरा, वहीं iPhone 13 में दिया गया है 12 मेगापिक्सल का सेल्फी। वीडियो की बात कर लेते हैं, फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियोज आप बना सकते हैं फ्रंट कैमरा से iPhone 13 में। वहीं OnePlus 12R आपको देता है ten eighty P thirty F P S का ऑप्शन, जो कि एक फोर्टी थाउजेंड रुपीज के स्मार्टफोन में बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं होता है। वीडियो में जो कलर्स हैं, जो डिटेल्स हैं, उसमें कमी दिखाई देती है एंड यहाँ पे क्लियर विनर है iPhone 13। साथ ही साथ सिनेमैटिक वीडियो भी अगर आपको बनानी है तो iPhone 13 में आप बना पाएंगे। तो वीडियो में यहाँ पे अगेन iPhone 13 काफी आसानी से आगे निकलता है। फोटोज के अंदर भी अगर आप देखें तो नेचुरल साइड पे फोटोज निकल के आ रही है iPhone 13 में। OnePlus 12R भी अच्छी कोशिश कर रहा है फोटो के मामले में, कट टू कट यहाँ पे टक्कर दी जा रही है iPhone 13 को। पोर्ट्रेट शॉट्स आप देख लें या फिर नॉर्मल शॉट्स भी आप देख लें, लेकिन मुझे यहाँ पे iPhone 13 की फोटोज ज्यादा अच्छी लगी। तो अगर आप एक ओवरऑल कैमरा फोन ढूंढ रहे हैं और कंफ्यूज हैं कि iPhone 13 के साथ जाना चाहिए या फिर OnePlus 12R के साथ, तो कंफ्यूजन क्लियर हो चुकी है आपकी, iPhone 13 के साथ जाइएगा, एकदम परफेक्ट ऑप्शन है कैमरा के डिपार्टमेंट में। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के ऊपर आ जाते हैं। OnePlus 12R में आपको मिलेगा एंड्रॉइड 14 और ये वर्किंग है ऑक्सीजन OS 14 के साथ। 3 साल के सॉफ्टवेयर के अपडेट्स मिलेंगे और 4 साल के सिक्योरिटी के अपडेट्स। कोई भी ब्लोटवेयर यहाँ पे नहीं आते हैं। OnePlus का ऑक्सीजन OS काफी ज्यादा क्लीन OS है। कस्टमाइजेशन बहुत सारी मिल जाती हैं। जेस्चर्स की बात करेंगे तो उसमें भी OnePlus 12R में बहुत सारे जेस्चर्स हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी यहाँ पे मिल जाता है, जिसके ऊपर विजेट्स वगैरह लगानी हो, इमोजी वगैरह लगानी हो, वो आप लगा सकते हैं। वही बात की जाए iPhone 13 की, तो यहाँ पे आपको iOS 17 का वर्जन मिल जाता है अभी। और अपडेट्स पॉलिसी एप्पल की जो है वो ऐसा कहती है कि 2027 तक iPhone 13 अपडेट रिसीव करने वाला है। टाइमली अपडेट्स iPhone 13 में भी आते रहते हैं। लेकिन जब बात आएगी कस्टमाइजेशंस की, फीचर्स की, जो आपको iOS में मिलते हैं वो बहुत ही कम हैं और लिमिटेड हैं अगर आप इसे किसी भी एंड्रॉइड फ्लैगशिप OS के साथ कंपेयर करेंगे। मल्टीटास्किंग की बात की जाए, फ्लेक्सिबल विंडो की बात की जाए, स्मार्ट साइड बार जैसे फीचर्स की बात की जाए, तो OnePlus 12R काफी आगे निकलता है। वहीं iPhone 13 में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर भी नहीं मिलता। तो मेरे हिसाब से सॉफ्टवेयर के डिपार्टमेंट में भी OnePlus 12R काफी आगे है। फिर भी अगर आपको iOS से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत है तो एक वीडियो का लिंक है आई बटन पे, उसको जाकर के देख लीजिएगा आईफोन खरीदने से पहले। कनेक्टिविटी के ऊपर आते हैं। OnePlus 12R में आपको मिलते हैं 13 5G के बैंड्स, लेटेस्ट वाईफाई 7 का सपोर्ट, NFC जैसे फीचर्स, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 और कैरियर एग्रीगेशन। तो सारी लेटेस्ट चीजें आपको मिलेंगी यहाँ पर। वहीं अगर हम आएंगे iPhone 13 के ऊपर तो यहाँ पे भी बहुत सारे 5G के बैंड्स हैं। वाईफाई 6 यहाँ पर आता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिलेगा, थोड़ा सा आउटडेटेड है। बाकी जो कॉलिंग का एक्सपीरियंस है दोस्तों वो दोनों ही स्मार्टफोन्स में काफी कमाल का है। कनेक्टिविटी में जस्ट एक ही मुझे पॉइंट समझ में नहीं आता है, बहुत सारे आईफोन्स मैंने यूज करे हैं, उसमें जो वाईफाई की कनेक्टिविटी है ना उसमें हमेशा इशू देखने को मिला है। वही OnePlus 12R में ऐसे मुझे कोई इशूज वाईफाई की कनेक्टिविटी में देखने को नहीं मिले। सेंसर्स की बात की जाए, OnePlus 12R में आपको सारे इंपॉर्टेंट सेंसर्स मिल जाते हैं इंक्लूडिंग फिंगरप्रिंट सेंसर, और ये बहुत ही ज्यादा फास्ट काम करता है, अभी तक कहीं भी नहीं फंसा है। प्लेसमेंट थोड़ी सी ऊपर की साइड लगी मुझे, लेकिन कोई भी लैग नहीं है, बहुत ही ज्यादा फास्ट है ये। आईआर सेंसर का भी सपोर्ट दिया है OnePlus ने, तो आप इसको एज अ रिमोट भी यूज कर सकते हैं। आईपी रेटिंग की बात करेंगे तो ये जो OnePlus 12R है IP64 certified है। वहीं बात की जाए iPhone 13 की तो यहाँ पे भी आपको सारे इंपॉर्टेंट सेंसर्स मिल जाते हैं। जस्ट एक ही वही प्यारा सा सेंसर जो कभी नहीं आता आईफोन में, वो है फिंगरप्रिंट सेंसर। उसके बजाय आपको फेस अनलॉक को यूज करना पड़ता है और यहाँ पे आईआर सेंसर भी नहीं है। आईपी रेटिंग काफी कमाल की है, IP68 certified ये फोन है, तो पानी वगैरह में अगर गिर भी जाता है तो आराम से आप इसको धो भी सकते हैं। मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं। OnePlus 12R में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है, साथ ही साथ कुछ स्पेशल साउंड इफेक्ट्स भी हैं जैसे स्पेशल ऑडियो, हॉलो ऑडियो। वहीं बात करें अगर iPhone 13 की तो यहाँ पे भी आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिल रहे हैं, डॉल्बी एटमॉस यहाँ पर भी सपोर्टेड है। लाउडनेस को अगर आप देखेंगे तो ऐसा बिल्कुल भी मत समझिएगा कि iPhone 13 छोटा है तो लाउडनेस कम होगी। ये एप्पल का iPhone 13 है और बहुत ही कमाल की ऑडियो का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। लाउडनेस एकदम बराबर है दोनों स्मार्टफोन्स में, लेकिन वोकल्स की जो क्लैरिटी है, जो सॉन्ग्स हमने प्ले करके देखे उसमें iPhone 13 में ज्यादा क्लियर ऑडियो देखने को मिली। वहीं OnePlus 12R में थोड़ा सा बेस मुझे ज्यादा लगा, क्लैरिटी कम लगी। ओवरऑल दोनों की स्पीकर की क्वालिटी काफी जबरदस्त है दोस्तों। लास्ट में बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। आपको OnePlus 12R और iPhone 13 में से कौन सा लेना चाहिए, इसके लिए एक बार प्रोज एंड कॉन्स सुन लीजिए। OnePlus 12R में आपको काफी बड़ा डिस्प्ले पैनल मिलता है, 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। बैटरी भी यहाँ पे 5500 mAh की है जो कि 100 वॉट के सुपर वूक चार्ज के साथ आती है। चार्जर बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 का काफी ज्यादा पावरफुल चिपसेट आपको मिलता है। BGMI के अंदर आप 90 FPS की गेमिंग कर सकते हैं, कॉल ऑफ ड्यूटी में इवन 120 FPS भी मिल जाता है। कैमरा के डिपार्टमेंट में फोटोज काफी अच्छी ले लेता है ये भी। कॉन्स की बात करें तो OnePlus 12R में आपको वीडियो के डिपार्टमेंट में थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेस दिखते हैं। फ्रंट में आप 4K video नहीं बना सकते हैं और जो रियर की 4K 60 FPS की वीडियो बनती है उतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं है। आईपी रेटिंग भी यहाँ पे 64 की दी गई है। तो ये है OnePlus 12R के कॉन्स। iPhone 13 की बात करें तो सबसे पहली चीज तो ये है कि ये 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। डिस्प्ले साइज इसका कम है, 6.1 इंच का डिस्प्ले दिया गया है। सेकंड चीज ये कि बैटरी यहाँ पे आपको बहुत ही छोटी मिलती है और जस्ट 20 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और सबसे बढ़िया चीज ये हो जाती है कि लाइटनिंग पोर्ट दिया गया है, तो इसकी केबल आपको साथ में लेके घूमनी पड़ती है, चार्जर बॉक्स में दिया नहीं जाता है। बाकी गेमिंग आप 60 एफपीएस की ही कर सकते हैं। तो ये iPhone 13 के कॉन्स बन जाते हैं। लेकिन अगर आप प्रोज को देखेंगे iPhone 13 में तो काफी अच्छे प्रोज भी हैं। ये कमाल का कैमरा फोन है, वीडियोज यहाँ पे काफी जबरदस्त बन जाती हैं, इवन सिनेमैटिक मोड में भी आप वीडियो बना सकते हैं। वीडियो एडिटिंग में भी iPhone 13 में ज्यादा स्मूथनेस मिलती है टाइमलाइन में, और यहाँ पे IP68 की सर्टिफिकेशन भी दी गई है। तो ये सारी चीजें iPhone 13 की अच्छी हैं। तो लास्ट में मेरा ये सजेशन है आपके लिए कि अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं, अपने लिए एक प्रोडक्टिव फोन ढूंढ रहे हैं जिसमें आप बढ़िया तरीके से वीडियोस बना पाएं, वीडियो एडिटिंग नेक्स्ट लेवल की हो जाए और बजट आपका फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के आसपास है, तो आपके लिए iPhone 13 एक जबरदस्त ऑप्शन बन जाता है। वहीं अगर आपको गेमिंग करनी है, कमाल का डिस्प्ले आपको चाहिए और बैटरी बड़ी होनी चाहिए आपके लिए फोन में, कैमरा में आप वीडियो के डिपार्टमेंट में कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, तो आपके लिए OnePlus 12R एक ओवरऑल काफी अच्छा फोन है। तो आपको यहाँ पे खुद डिसाइड करना है कि आपका पर्पस क्या है। पर्पस को डिसाइड कीजिए, उसके बाद इन दोनों में से अपने लिए एक परफेक्ट फोन ढूंढ लीजिए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि इनमें से आपके लिए कौन सा बेहतरीन ऑप्शन बना है। आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर अच्छी लगी हो उसको जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, एंड चैनल पर पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा ताकि आपके लिए इसी तरह से क्वालिटी टेक वीडियोस हम लोग बनाते रहें। मिलते हैं आप सभी से एक और एक्साइटिंग टेक्नोलॉजी की वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ इसी तरह। Have a nice day.